सिधा रेचरें के दिली जहापर की दिली के मुख्य मांतरी आरविंद के जिवाल प्रेस को समभोधित कर रहे हैं कि किसी दिन तीन आ रहे हैं किसी दिन चार आ रहे हैं अगर ये बढ़के सौ परड़े भी हो जाते हैं तो आज हमारे पास जो विवस्था है आज हम जिस थिती में हैं वो काफी है इसको हमने चार पांच चीजों में देखा है कि हमारे पास आईसोलेशन बेड्स की कितनी जुरूरत पड़ेगी अगर सौ केस होते हैं तो आईसोलेशन बेड्स की कितनी जुरूरत पड़ेगी 500 होते हैं तो isolation beds की कितने जूरूट पड़ेगी 1000 होते हैं तो isolation beds की कितने जूरूट पड़ेगी दूसरा ventilators कितने ventilators की जूरूट पड़ेगी अगर 100 case होते हैं तो कितने ventilators की जूरूट पड़ेगी 500 होते हैं तो कितने की पड़ेगी कितने ICU beds की जूरूट पड़ेगी हर स्टेज पे कितने ICU beds की जूरूट पड़ेगी कितने testing क्षमता की जूरूट पड़ेगी कितने test करने पड़ सकते हैं अगर 100 patients daily आ रहे हैं तो मोटे मोटे तौर पे हमें उन दिनों में कितने test करने पड़ेगे कितने test की जूरूट पड़ेगी और ambulances की कितने जूरूट पड़ेगी कितने doctors nurses की जूरूट पड़ेगी वो doctors nurses कैसे आएंगे कहां रहेंगे इस सब की बहुत डीटेल्ड प्लैनिंग इन सब ने इस मेडिय डॉक्टर्स की टीम ने की है तो सौ केस तक जैसा मैंने बताया कि अभी फिलहल हमारी तैयारी है सौ से जैसी बढ़ते हैं तो इन्होंने प्लैनिंग करके दिया है कि हमें सौ से बढ़ने पे इन इन अस्पतालों के अंदर और तैयारिया करनी है ये प्राइवेट अस्पताल को हमें इंकलूड करना है ये ये एंबुलेंसे यहां यहां से आएंगी ये ये वेंटिलेटर यहां यहां से आएंगी तो 100 से बढ़ते ही, फिर हम वो सारी चीजें implement करना चालो करेंगे, एक तरह से SOP तयार हो गया हमारा, एक तरह से पूरी planning तयार हो गयी, 100 से बढ़ने पर हमें यह-ई steps लेने हैं, वो उसकी सारी तयारी है, 500 पर बढ़ने हमें यह-ई steps लेने हैं, इनमें अभी 100 तक की जैसे मैं को हम सारी दूर कर रहे हैं, और इनकी planning के हिसाब से 1000 पेशेंट पर डे अगर बढ़ जाते हैं दिल्ली के अंदर, 1000 पेशेंट पर डे, तो उसकी सारी तयारी अभी हम करके चल रहे हैं, उस stage की भी हम तयारी करके चल रहे हैं, भगवान करे, ऐसी स्थिति ना आए, मुझे उ लॉकडाउन जो किया है, उसको कम करने के लिए किया है, बढ़ने के लिए नहीं किया, मैं उमीद करता हूँ कि यह कम ही होगा, बढ़ेगा नहीं, लेकिन अगर बढ़ता है, तो हमें तयार तो रहना चाहिए ना, तो उसकी हम लोगों ने पूरी तयारी किया है, दूसरा है जो बहुत गरीब तपका है सबसे गरीब तपका जैसे मैंने बताया कि एक तरफ तो राशन दे रहे हैं लोगों को लेकिन जिन लोगों को जिन लोगों को इस राशन कार्ड भी नहीं है जिन लोगों को इस खाने को नहीं है गर में बिल्कुल अब चूला जलना बंद हो गया ऐसे लोगों को सरकार खाना बना के खिला रही है तो अभी तक हम लोग डेली 20,000 लोगों को अपने रहन बसेरों में खाना खिला रहे थे हमारे 224 रेन बसेरे चल रहे थे अभी तक लेकिन हमने देखा वो बहुत कम पढ़ते जा रहे थे डेली संख्या बहुत बढ़ती जा रही है 224 रेन बसेरे भी कम पढ़ रहे थे और कई जगे से खबर आ रही थी कि यहां भी लोग भूखे हैं, यहां भी लोग भूखे हैं, यहां भी लोग जाने की कोशिश कर रहा है मैं वीडियो भी देख रहा था सोशल मीडिया के उपर जो लोग बता रहे थे कि जी हम भूखे हैं, यहां पर खाना नहीं है तो इसको हमने बहुत बड़े स्थर के उपर आज से हम बढ़ा रहे हैं हमने 325 स्कूलों के अंदर आज से लंच और डिनर देने का इंतिजाम किया है 325 हर स्कूल में कम से कम 500-500 लोगों के खाने का इंतिजाम दोनों टाइम 500-500 लोगों के खाने का इंतिजाम किया है जो existing रेन बसेरे थे उन रेन बसेरों के अंदर भी हमने खाना बढ़ाया है तो आज से अब कल तक हम 20,000 लोगों को डेली खाना खिला रहे थे आज से ये संख्या बढ़के लगबग 2,00, 10 गुना आज से बढ़ा रहे हैं इन सेंटर्स को डिस्टिब्यूट कर रहे हैं ताकि लोगों को जादा दूर चलके ना आना पड़े मैंने अपने सभी MLA's को बोला है कि सभी MLA's के जिम्मेदारी है कि अपने अपने विधानसभा क्षित्रों के अंदर वो समाज के साथ मिलके एंशूर करें सरकार तो अपनी विवस्था करी रही है समाज को जैसे मैंने बार-बार कहा समाज को भी सामने आना पड़ेगा समाज के साथ मिलके कोशिश करें कि कोई भूखा ना सोने पाए जहां जहां और विवस्था करने की जुरूरत है खाने के विवस्था करें लेकिन एक चीज़ ध्यान रखनी है सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी है कहीं ऐसा ना हो कि हम खाना तो खिला दें और कोरोना वहीं से फैलना चालो हो जाए यह लॉकडाउन सारा बिकार हो जाएगा अगर हमने यह सेंटर्स के उपर सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन नहीं की और यहां पर अगर कोरोना फैलना चालो गया तो हर हालत में सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके मैं भी देख रहा था जो जो हमारे रेन बसे रहे हैं वहाँ पे मीडिया के लोग भी गई थे वहाँ बहुत अच्छा इंतजाम चल रहा है वहाँ पे सोशल दूर दूर बिठा बिठा के लोगों को खाना खिलाया जा रहा है मास्क वास्क पेन के सब अच्छे से कर रहे हैं कई सारी समाजिक और धार्मिक संस्थाएं साथ आई हैं इसकौन वाले बहुत मदद कर रहे हैं राधा स्वामी वाले बहुत मदद कर रहे हैं गुर्दवारे वाले बहुत मदद कर रहे हैं वो सरकार की भी मदद कर रहे हैं और खुद भी काफी चला रहे हैं और भी मैं किसी का अगर नाम लेना भूल गया हूँ तो मुझे माफ कर दिजेगा बहुत सारे और लोग बहुत मदद कर रहे हैं उन सब लोगों का मैं तहे दिल से जनता की और से शुक्रिया अदा करना चाह जाता हूँ इन दिनों में पिछले दो-तिन दिन में मैं देख रहा हूँ जहारखंड के मुख्यमंत्री श्री हेमन सुरेंजी के भी सोशल मीडिया पर मेसेज आ रहे थे उधर ममता दिदी भी कह रही थी जहारखंड के जितने लोग दिल्ली में रह रहे हैं उनका ख्याल रख हमारे हैं वो जहारखंड के हो सकते हैं चाहिए बिहार के हो सकते हैं चाहिए यूपी के हो सकते हैं चाहिए तमिलाडू के हो सकते हैं चाहिए कहीं के हों वो हैं दिल्ली के वो अब हमारे साथ हैं वो हमारे हैं उनकी बिल्कुल चिंता मत कीजिए तो एक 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 व्यक्ति को हम खयाल रखेंगे पूरी कोशिश करेंगे एक दो दिन में कुछ जगे दिक्कते आई थी जैसे मैंने बताया कि खाने पिने की दिक्कते आ रही थी अब इसको हम बहुत बड़े स्तर के उपर बढ़ा रहे हैं किसी को भी खाने की दिक्कत नहीं होने देंगे और सभी राज्यों के दिल्ली देश की राजधानी है और दिल्ली देश का दिल है और पूरे देश से लोग आ के यहां पे रहते हैं मैं देश के सभी अन्य राज्यों को उनके मुख्य मंत्रियों को उनके लोगों को या श्वासन देना चाहता हूं कि दिल्ली में जो भी रह रहा है उसको हम किसी कोशिश करेंगे कि उनको कम से कम तकलीफ हो यही कहा गया है कि दिल्ली में रहने वाले लोगों को खाने पीने की कमी नहीं होने दी चाहेगी और जो रहन बसे रहे हैं जहां पर लोग रात को आकर रुका करते थे वहाँ पर इनके खाने पीने का इंतिजाम किया गया है और खास बात यह रही है कि धार्मिक संस्थाएं भी आ गया रही है 100 केस तक हमारी तयारी है सेम की तरफ से यह कहा गया कि फिलाल वो आकलन कर रहे हैं कि स्वास्तर महकमा कितना मुस्तैद है तो उन्होंने कहा कि हम आकलन कर रहे हैं कि अगर हर दिन 100 केस सामने आते हैं उस स्थिति में क्या किया जाए इसके लावा साथ हिरोंने ये भी कहा कि मजदूरवर्द के लोगों की तरफ से बार-बार यहीं बात निकल कर सामने आ रही है कि वो भूके हैं उन्हों तक खाना नहीं पहुंच रहा क्योंकि ये वो लोग हैं जो हर दिन कमाते थे और हर दिन खाते थे तो अब ऐसे में उन लोगों के लिए रहात की खबर है कि अब उन्हें रैन बसेरों में खाना दिया जा रहा है साथ ही रैन बसेरों में सोशल डिस्टेंसिंग फॉर्मूले को भी पको भी इस्तिमाल में लाया जा रहा है ताकि करोना के खिलाफ जो जंग है उसे लड़ा जा सके जीता जा सके झाल